गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स चलिए हम प्रबंध के जो सामान्य सिद्धांत हैं, उनमें आगे बढ़ते हैं। अभी तक हम लोगों ने पाँच सिद्धांत देखे थे, जहाँ पर हम हमने आदेश की एकता और निर्देश की एकता के बीच अंतर देखा था। और ये देखिए, इस तरीके यहाँ तक मुझे लगता है आपने स्टडी कर लिया होगा। अब हम आगे देखेंगे, चलिए। जो छठा सिद्धांत है, सामूहिक हितों के लिए व्यक्तिगत हितों का समर्पण, ये हम देखेंगे कि क्या है। और इसमें फेयोल ये कहता है कि जब हम एक संगठन में कार्य कर रहे होते हैं या कोई भी कर्मचारी किसी संगठन में कार्य कर रहा होता है तो उसे अपने जो हित हैं उन्हें पीछे रखना चाहिए और जो सिद्धांत के हित हैं उन्हें आगे रखना चाहिए। अपने हित को पूरा करने के लिए या एक समूह के हितों को पूरा करने के लिए जो संगठन के हित हैं या संगठन के जो उद्देश्य हैं उनके ऊपर कोई आँच नहीं आनी चाहिए। यानी प्रेफरेंस किसको देना चाहिए? जो संगठन के हित हैं उन्हें उन्हें जो है वो प्रेफरेंस देना चाहिए। अब यहाँ पर कई सारे ऐसे होते हैं समूह जो कि एक संगठन में इंटरेस्टेड होते हैं, जैसे शेयर होल्डर्स हैं और कर्मचारी हैं और आगे भी आप देखेंगे कि उसके जो जो शेयर होल्डर्स हैं, जो डेटर्स हैं, क्रेडिटर्स हैं और जो फाइनेंस उनको प्रोवाइड करते हैं वो सारे व्यक्ति हैं, तो उनको इनके हितों को ध्यान में रखना चाहिए, नो डाउट। लेकिन सबसे पहले किसका हित? संगठन का हित ध्यान में रखना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर संगठन का हित होगा तो ऑटोमेटिकली जितने भी ग्रुप्स उसमें इंटरेस्टेड हैं या जितने भी उसमें जो समूह है वो इंटरेस्टेड हैं, उन सबको ऑटोमेटिकली उनकी जो हितों की है वो पूर्ति हो जाएगी या उनके जो इंटरेस्ट है उनकी पूर्ति हो जाएगी, उनको संतुष्टि ऑटोमेटिकली मिल जाएगी। तो यहाँ पर इसी बात के ऊपर जोर दिया है फेयोल ने कि सबसे आगे हित जो है वो संगठन का हो और फिर हमारे व्यक्ति व्यक्तिगत हितों का की बारी आती है। ठीक है, अब उदाहरण के लिए इन्होंने देखिए एग्जाम्पल भी दिए हुए हैं विभिन्न हितकारी, जैसे मैंने अभी आपको बताया, जो कि आपके स्वामी हैं, शेयर होल्डर्स हैं, अंशधारी जिन्हें कहते हैं, लेनदार, देनदार, वित्त प्रदाता, कर अधिकारी दैट मीन्स टैक्सेशन अथॉरिटी और कस्टमर एक्सेट्रा। तो किसी एक व्यक्ति अथवा व्यक्तियों के एक छोटे समूह के लिए जो कंपनी पर दबाव बनाना चाहते हैं, उनके हितों के लिए कुर्बानी नहीं दी जा सकती। किसकी कुर्बानी नहीं दी जा सकती? कंपनी के हितों की। तो जो प्रबंधक को ऐसे मामलों में क्या चाहिए कि वो ये सुनिश्चित करे, ये अपने कर्मचारियों को विश्वास दिलाए कि आप जो है अपने हितों के से पहले कंपनी के हितों के बारे में सोचिए, इसी में ही कंपनी की और हम सब की भलाई है। ठीक है, चलिए अब हम आगे देखेंगे। जो सातवां प्रिंसिपल है, हमारे टोटल चौदह हैं, फोर्टीन है प्रिंसिपल, उसमें हम सेवेंथ वाला देखेंगे, कर्मचारियों के प्रति के को प्रतिफल, यानी कंपनसेशन टू एम्प्लॉयज़। और इसका प्रतिफल का मतलब होता है कि जो कर्मचारियों को उनके कार्य के बदले में वेतननामा या मजदूरी जो भी कुछ दिया जाता है वो। तो यहाँ पर प्रबंधक को ये सुनिश्चित करना होता है कि कर्मचारी जितनी मेहनत उसके संगठन में या कंपनी में कर रहे हैं, उनको उनके अनु उनकी मेहनत के अनुसार जो वेतननामा है या कंपनसेशन है वो दिया जाए, पारिश्रमिक उनको दिया जाए। और उसमें ये ध्यान रखना चाहिए कि कम से कम इतना पारिश्रमिक तो हो कि जो उनका जो उनका लिविंग स्टैंडर्ड है, जो उनका जीवन यापन करने की जो मिनिमम सुविधाएँ हैं वो उन्हें मिले। और ये बिल्कुल भी ना हो कि उन उनको संतुष्ट करने के लिए या कर्मचारियों को संतुष्ट करने के लिए आप इतना ज़्यादा उन लोगों को वेतननामा दें कि आपकी जो कंपनी है वो सफ़र हो जाए। कहने का मतलब ये है कि बैलेंस बना के चलना है प्रबंधक को कि यहाँ पे कर्मचारियों को उनकी मेहनत के अनुसार वेतननामा भी मिल जाए और कंपनी को भी अत्यधिक फाइनेंशियल दबाव ना पड़े। अब देखिए विकेंद्रीयकरण, केंद्रीयकरण एवं विकेंद्रीयकरण। देखिए इसको इंग्लिश में कहते हैं सेंट्रलाइजेशन एंड डिसेंट्रलाइजेशन। केंद्रीयकरण, केंद्रीयकरण में क्या होता है, जो डिसीजन लेने का या डिसीजन मेकिंग का अधिकार होता है वो किसी एक व्यक्ति या व्यक्तियों के समूह के हाथ में होता है। सारे ऑर्डर, निर्णय, नीतियां वहीं से पास होती हैं। जबकि विकेंद्रीयकरण, विकेंद्रीयकरण जो होता है यानी डिसेंट्रलाइजेशन होता है, वहां पर किसी एक व्यक्ति को या व्यक्तियों के समूह के पास निर्णय लेने का अधिकार नहीं होता, अपितु ये मैनेजमेंट की जितनी भी लेवल है उनमें इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड होता है। ऐसा नहीं है कि हम लोग, अब देखिए जैसे अगर हम एग्जाम्पल करें कि जो प्रधानमंत्री मोदी जी हैं और हम ये कहें कि जी नहीं, प्रधानमंत्री जो है वो हमारे राजा हैं और वही हमारे गांव की जो एक एक चीज़ है उसको आके देखेंगे या वही निर्णय लेंगे, क्या ऐसा संभव है? नहीं। तो कहीं हमें कई संस्थान हमारे ऐसे होते हैं जहाँ पे केंद्रीयकरण की आवश्यकता होती है और कई संस्थान ऐसे होते हैं जहाँ पे विकेंद्रीयकरण की आवश्यकता होती है। तो इस जो सिद्धांत है इसके अंदर ये कहना चाहते हैं फेयोल कि हमें ना तो टोटली केंद्रीयकरण पे ही बिल्कुल डिपेंड हो जाना चाहिए और ना पूरी तरह विकेंद्रीयकरण पे ही डिपेंड हो जाना चाहिए। हमें एक सिस्टमैटिक तरीके से दोनों का कॉम्बिनेशन लेकर चलना चाहिए। तो इन्होंने जो है केंद्रीय और विकेंद्रीयकरण का प्रिंसिपल इस तरीके से दिया हुआ है। अब जो ज़्यादा बड़े संगठन होते हैं वहाँ पे ज़्यादा विकेंद्रीयकरण पाया जाता है। विकेंद्रीयकरण मतलब ज़्यादा बड़ा होता है तो उन्हें संभालने में दिक्कत होती है, तो वो अपने जो जो सीनियर्स होते हैं वो अपने सबॉर्डिनेट्स को डिसीजन लेने का या निर्णय लेने का अधिकार प्रदान कर देते हैं, उसको विकेंद्रीयकरण कहते हैं। जबकि जो केंद्रीयकरण की बात आती है तो वहाँ पे जो छोटे हमारे एंटरप्राइजेज हैं या छोटे हमारी जो सेटिंग्स हैं उनमें जो है वो केंद्रीयकरण पाया जाता है। वहाँ पे निर्णय लेने का अधिकार किसी एक व्यक्ति या व्यक्तियों के समूह के पास होता है। अब एक और महत्वपूर्ण सेवन जी हाँ एट केंद्रीयकरण और विकेंद्रीयकरण था। अब नाइन हम देखेंगे सोपान श्रृंखला, वेरी इंपॉर्टेंट। सोपान श्रृंखला, इसको इंग्लिश में स्केलर चेन कहते हैं, इसको इंग्लिश में स्केलर चेन कहते हैं। सोपान श्रृंखला क्या कहता है, देखिए इसको आप सबसे अच्छे तरीके से एक डायग्राम से सीख सकते हैं। यहाँ पे देखिए A B C D E F करके इन लोगों ने एक डायग्राम बनाया है और फिर L M N O P etcetera. तो ये कहना, इसमें ये दिखाना चाहते हैं कि ये जो व्यक्ति हैं, जितने भी ये सब ए बी सी डी जो है ये व्यक्तियों को या कर्मचारियों को डिपिक्ट कर रहे हैं और ये कहते हैं कि किसी भी संगठन में जो सबसे, इसमें देखिए सबसे उच्च अधिकारी जो है वो ए है, ए के बाद बी आता है, सी आता है, डी आता है और इस तरीके से आगे श्रृंखला चलती जाती है। इसको श्रृंखला इसलिए चेन, श्रृंखला मतलब चेन इसलिए कहा गया है। तो ये कह रहे हैं कि ए से लेकर ए को अगर कोई बात एफ तक पहुंचानी है तो वो सीधा ए एफ से बात नहीं करेगा, वो अपनी बात बी को कहेगा, बी अपनी बात सी को कहेगा, सी डी को पहुंचाएगा, डी ई को और ई एफ को। तो ये जो कम्युनिकेशन का जो प्रोसेस है या जो अपनी बात पहुंचाने का जो प्रोसेस है वो एक चेन में बंद करके जाना चाहिए। इसको सोपान श्रृंखला कहते हैं। एक फॉर्मल जो है वो ये एक रेखा है, एक औपचारिक रेखा है जिसमें कि कम्युनिकेशन का फ्लो आपका होना चाहिए। जो उच्च अधिकारी हैं उनसे आदेश, निर्देश और नीतियाँ जो नीचे तक पहुंचनी चाहिए, नीचे अधीनस्थ अधीनस्थों तक पहुंचनी चाहिए, वो इस चेन के अनुसार ही पहुंचेगी। और इसी तरीके से अगर एफ को ए से बात करनी है तो वो सीधा उठ के ए के पास नहीं चला जाएगा, वो अपनी बात अपने इमीडिएट जो उसका सुपीरियर है, जो उसका बॉस है, यहाँ एफ का बॉस ई है, ई का बॉस डी है, डी का बॉस सी है, सी का बॉस बी है और बी का बॉस ए है। तो सब अपने अपने सीनियर को बात बताएंगे और इस तरीके से वो बात ए के पास पहुंचेगी।
ठीक है, तो ये हमें सोपान श्रृंखला के बारे में बताते हैं। और इसका जो एक हम कहेंगे कि भाई बेनिफिट क्या है, इसका बेनिफिट ये है कि हर एक प्रबंधक को, हर एक प्रबंधक को उसका उचित जो है वो स्थान के रूप में उसको अधिकार है कि जो भी एक ऑर्गेनाइजेशन में बातें या कम्युनिकेशन पहुंची जा रही है उसके द्वारा उसके अंडर होते हुए निकले। ठीक है, आ, लेकिन इसमें फिर एक बात मैं आपको कहूँगी कि यहाँ पे देखिए मेरे पास अभी बोर्ड नहीं है, मैं आपको समझा नहीं सकती। अगर ई जो है, ई डायरेक्टली ओ से बात करना चाहता है, ई को कोई बात कहनी है और बहुत इमरजेंसी है और वो बात ओ को कहनी है, तो in the situation of emergency E क्या करेगा, D C B A L M N तक ना जा करके सीधी एक रेखा खींच जाएगी, इनके बीच में ई और ओ के बीच में एक लाइन खींच दी जाएगी, जिसको कि हम लोग गैंग प्लैंक कहते हैं या जिसको हम लोग एक पट्टी कहते हैं, उसको I think मिलान पट्टी हिंदी में समथिंग शायद कहते हैं। तो इस तरीके से इन सामान्य सिचुएशन में तो अपनी जो प्रॉपर सीढ़ी है उसके अनुसार चला जाएगा, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि हम लोगों को इमरजेंसी में अपने जो पैरेलल हमारे इक्विवेलेंट पोस्ट पे काम कर रहा है तो हम उससे सीधे संपर्क कर सकते हैं। तो ये फेयोल ने कहा इस श्रृंखला का उल्लंघन नहीं करना चाहिए, लेकिन ये कह रहा है यदि कोई इमरजेंसी है तो सीधे जो है वो सीधी लाइन, एक समतल लाइन खींची जाएगी और उसको कह, कहा जा सकता है इसको कि वो एक शॉर्टकट होगा बात करने का, ताकि कम्युनिकेशन होने में या उनकी बात पहुंचाने में देरी ना हो। तो उसको I think उसको संपर्क, समतल संपर्क कहते हैं, समतल संपर्क, ठीक है। तो सम, समतल संपर्क यानी डी अगर सीधा एन से बात करना चाहता है या ई अगर सीधा ओ से बात करना चाहता है या एफ अगर पी, लेकिन this will apply only in case of emergency. Okay, so this is आपकी स्केलर चेन है, सोपान श्रृंखला है और ये आपका नाइन्थ प्रिंसिपल है। अब देखिए टेंथ प्रिंसिपल, व्यवस्था, order, O R D E R, order. अब ये कह रहे हैं, इसमें फेयोल ये कहना चाहते हैं कि हमारे ऑर्गेनाइजेशन का या संगठन का काम पूर्ण रूप से, सुचारू रूप से, बिना किसी अवरोध के चलता रहे तो उसके लिए एक प्रबंधन, प्रबंधक को ये चाहिए, वो ये सुनिश्चित करे कि हर एक व्यक्ति की और हर एक वस्तु की एक निर्धारित जो है वो जगह होनी चाहिए, एक निर्धारित स्थान होना चाहिए और वो समय पड़ने पर वो व्यक्ति और वो वस्तु उसके निर्धारित स्थान पर मिलनी चाहिए।
अब आप मुझे बताएँ, अगर जो जिस व्यक्ति का जो स्थान निर्धारित है अगर वो वहाँ ना मिले, या जिस वस्तु के लिए जो जगह निर्धारित है वो वस्तु वहाँ ना मिले, तो इसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस, क्या परिणाम हो सकते हैं? जी, इसके परिणाम हो सकते हैं कि कार्य में देरी, बिना बात में कार्य में देरी, क्योंकि जिस व्यक्ति से अगर हम लोगों को कि अचानक से कोई बात पूछनी पड़ जाए, फॉर एग्जांपल अगर आप ही को आपके स्कूल में प्रिंसिपल मैम से कोई पेपर साइन कराना है ज़रूरी, आप उनसे करवाने गए हैं और वो उपलब्ध नहीं है, तो आपका काम रुक जाएगा। ठीक उसी तरीके से हमारे ऑर्गेनाइजेशन में कुछ लोगों का स्थान निर्धारित होता है और समय पड़ने पर उस व्यक्ति का वहाँ होना आवश्यक है, ऑर्डर मेंटेन करने के लिए, व्यवस्था बनाए रखने के लिए। उसी तरीके से कई औजार अपनी जगह पर न मिलने से कार्य में अनावश्यक रूप से देरी हो सकती है। तो व्यवस्था का जो व्यवस्था का जो सिद्धांत है वो फेयोल का दसवां सिद्धांत है और ऐसा करने से उनकी उत्पादक क्षमता में वृद्धि होगी। चलिए अब हम लोग और चार प्रिंसिपल रहते हैं। देखिए समता, समता क्या होता है? इक्विटी, इक्वालिटी। फेयोल कहते हैं कि प्रबंधक को ये सारे चौदह सिद्धांत, ये चारे चारों चौदह सिद्धांत बेटा ये कहते, ये बताते हैं कि प्रबंधक को एक उपक्रम में किन किन चीजों का या कौन से सिद्धांतों का पालन करना चाहिए। ये सब मार्गदर्शक है किसके लिए? प्रबंधक के लिए। ठीक है, अब देखिए फेयोल ये कह रहे हैं कि हर एक हर एक व्यक्ति को समता का मतलब सभी कर्मचारियों के प्रति निष्पक्षता को सुनिश्चित करने के लिए सद्बुद्धि एवं अनुभव की आवश्यकता होती है। यानी सबके लिए एक जैसा व्यवहार अपना रखें, पार्शियल ना हो। पार्शियल का मतलब ये है अगर कोई आ, मेल है तो उसको ज़्यादा पे करें, कोई फीमेल है तो उसको कम पे करें, या अगर मेरे नोन है, कोई हमारा जानकार है, हमारा चाचा मामा कुछ लगता है या हमारा बेटा कुछ ऐसा लगता है तो हम उसको ज़्यादा सैलरी पे करें या उसे कम काम कराएं। इस तरीके की जो है वो चीज़ें एक ऑर्गेनाइजेशन में नहीं दिखनी चाहिए, क्योंकि जब इनइक्वालिटी कहीं पर होती है तो वहाँ की उत्पादन क्षमता ज़रूर ज़रूर प्रभावित होती है। तो यहाँ प्रबंधकों को चाहिए कि जो भी प्रबंधक हैं वो सब कर्मचारियों से एक जैसा समानता का व्यवहार करें। ठीक है, और, और इसमें आपको एक बात अवश्य बेटा जब भी आप ध्यान रखिएगा, जब भी आप कहीं भी, भी इसको लिखते हैं, किसी भी टेस्ट में लिखते हैं या किसी को बताते हैं, तो आप इसमें एक लाइन ज़रूर ऐड करेंगे और वो लाइन होती है irrespective of caste, creed etcetera, मतलब जाति, धर्म, जो है राष्ट्रीयता एक्सेट्रा को आपको ध्यान में बिल्कुल नहीं रखना है, मतलब सबसे समान व्यवहार करना है। ठीक है, और नेक्स्ट we will see जी हाँ, कर्मचारियों की उपयुक्तता। Let us now see what is this. अब यहाँ पर देखिए, ये कहना चाह रहे हैं कि हमारे ऑर्गेनाइजेशन में जो भी कर्मचारी हैं, जो भी कर्मचारी हैं, उनका जो, जो रेट है, मतलब उनको स्टेबल होना चाहिए ऑर्गेनाइजेशन में। ये नहीं कि आज वो डिससेटिस्फाई हो गया किसी बात से, कहा सुनी हो गई, या कोई उसकी पगार को लेके कोई बात ऐसी हुई छोटी मोटी और वो जो है वो छोड़ के चला गया, कल फिर आप दूसरा जो है वो एम्प्लॉय लेके आएँगे। स्टेबिलिटी ऑफ एम्प्लॉयज़ को हम कहेंगे, उसको दूसरा लेके आएँगे, फिर उसको काम सिखाएँगे, वो सीखेगा, चार दिन के बाद वो चला गया। तो जो ये टर्न ओवर है, जो ये टर्नओवर है कि अब आपके कर्मचारी आपके ऑर्गेनाइजेशन को छोड़ के बार बार जा रहे हैं, तो प्रबंधक, एक अच्छा प्रबंधक ये सुनिश्चित करेगा कि उसके अंडर में जितने कर्मचारी कार्य कर रहे हैं वो अपने ऑर्गेनाइजेशन में स्टेबल रहें, वो लॉन्ग टर्म में काम करें, उनको इतना संतुष्ट रखना है। क्यों? क्योंकि कर्मचारी या जो वर्क फोर्स है, जो ह्यूमन बीइंग्स हैं, वो एक ऑर्गेनाइजेशन की सबसे बड़ी असेट्स हैं। बेशक से हम उन्हें अपनी बैलेंस शीट में नहीं दिखा रहे हैं, लेकिन फिर भी आगे आने वाले समय में इसको ज़रूर बैलेंस शीट में दिखाया जाया करेगा। तो हमें या प्रबंधक को ये सुनिश्चित करना पड़ेगा कि कर्मचारियां, कर्मचारी जो है वो एक ऑर्गेनाइजेशन को छोड़ के बार-बार में ना जाएं, वो स्टेबल रहें, वो लॉन्ग टाइम तक आपके ऑर्गेनाइजेशन में बने रहें। और थर्टींथ जो आपका सिद्धांत है वो ये कह रहा है पहल क्षमता। पहल क्षमता, इसमें पहल क्षमता को देखिए, हम फेयोल का मानना है कि इनिशिएटिव जिसको हम कहते हैं, तो इन, यहाँ पर प्रबंधक को ये चाहिए कि वो जो है वो अपने कर्मचारियों में पहल क्षमता का को विकसित करे। नए नए इनोवेशन, एक शब्द होता है, एक शब्द होता है बेटा इनोवेशन, यानी नए नए आइडियाज लेके आना, नए नए काम करने के तरीके खोजना। तो यहाँ पर पहल क्षमता, उनको प्रोत्साह, प्रबंधक जो है वो अपने कर्मचारियों को प्रोत्साहित करे, उनको एनकरेज करे कि तुम नए प्लान लाओ, नई योजनाएँ लाओ, ताकि हम उनको लागू करें और अपने जो संगठन है उसकी उत्पादन क्षमता को बढ़ाएँ। ठीक है, तो इससे आपके जो ऑर्गेनाइजेशन है या जो उपक्रम है उसको काफ़ी फ़ायदा होगा। वे बढ़ चढ़कर उसमें भाग लेंगे, कर्मचारी बढ़ चढ़कर प्रबंधन में या उस प्रोसेस में भाग लेंगे और नए नए विचारों से आपकी जो वो है उन्नति दिन दूनी और रात चौगुनी हो जाएगी। और इसमें एक और हम देखेंगे, let us see, this one is सहयोग की भावना, एस्पिरिट डी कॉर्प्स इंग्लिश में बोलते हैं। अब सहयोग की भावना में वो क्या कहना चाहिए कि यहाँ पे प्रबंध, प्रबंधक और कर्मचारी, इन दोनों के बीच में क्या होना चाहिए? कोऑपरेशन होनी चाहिए, सहयोग की भावना होनी चाहिए। हमेशा प्रबंधक को मैं ये काम कर सकता हूं या मैंने ये काम किया या मैं ये काम करूंगा, इन सब चीजों को छोड़ के टीम स्पिरिट से काम करना चाहिए। हम ये काम करेंगे, हमें ये काम करना है, हम ये उद्देश्य प्राप्त करेंगे। यानी मैं की जगह किसको जगह पे आपको कौन सा वर्ड जो है वो सब्स्टिट्यूट करना है, that is हम। ये स्पिरिट यानी टीम स्पिरिट से काम करना। देखिए जब भी आप कोई खेल खेलते हैं, भी हॉकी है तो और अपना क्रिकेट है तो या और भी कोई गेम है, अगर आप उसमें टीम स्पिरिट नहीं होगी तो वो उसको जो है कोई भी खेल जीतना वो बड़ा ही मुश्किल हो जाता है। उसी तरीके से फेयोल का मानना ये है कि यहाँ सहयोग की भावना यानी प्रबंधक और कर्मचारियों के बीच में सहयोग की भावना होनी चाहिए, उन्हें एक टीम बनाकर एक कार्य करना चाहिए और जिससे कि आपका जो ऑर्गेनाइजेशन के प्री डिटरमाइंड गोल्स हैं एंड पूर्व निर्धारित आपके लक्ष्य हैं वो आपको पाने में आसानी हो और आपका जो ऑर्गेनाइजेशन है वो उन्नति करता जाए। तो ये आपके चौदह क्या थे, फेयोल के सिद्धांत थे, जो कि प्रबंधक को ये मार्गदर्शन करते हैं कि आपको सुनिश्चित करना है कि आपके ऑर्गेनाइजेशन में कौन-कौन सी चीज़ें लागू होनी चाहिए। और देखिए इस पिक्चर में भी ये दिखा रहे हैं कर्मचारी का सुझाव प्रमाण प्रणाली, यानी आप एक ये आपको बताया हुआ है कि जो आपके कर्मचारी हैं अगर आप उनको बोलेंगे कि आप अपना सुझाव हमें दो, आप बताओ कि हम अपने ऑर्गेनाइजेशन को कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं, अगर हम उनका पार्टिसिपेशन मैनेजमेंट में बढ़ा देते हैं तो definitely the organisation will achieve its goal. आप सामने देखिए इस ग्राफ में भी आपको दिखाया गया है कि किस तरीके से आपका ग्राफ जो है वो सक्सेस की तरफ बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। ठीक है, तो ये आपके 14 प्रिंसिपल्स थे एंड uh, इसके बाद हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Hope you have understood all the things and kindly prepare the notes and that's all for today. Thank you.